नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश अध्यापक शिक्षक क्रमोन्नति के इस आदेश से शिक्षक अध्यापकों में हड़कंप। उन्नीस वालों को ज़्यादा नुकसान या फिर 2006-7 वालों को ज़्यादा नुकसान या 2001 वालों को नुकसान, इस प्रकार से जो है खबरें आपके व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में चल रही होंगी। तो दोस्तों, पहले जब आदेश नहीं आया था तो तब चल रहा था कि सब फर्जी है, झूठ है, कुछ होने वाला नहीं है, आदेश जारी होने वाला नहीं है। और अब जब आदेश जारी हुआ है तो इस आदेश पर अपने आप का नुकसान बता रहा था। दोस्तों, एक एक चीज़ हम इस आदेश की आगे स्पष्ट कर देंगे, तो आप हमसे अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ें, सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस करें। और दोस्तों, आप जो भी हम वीडियो बना रहे हैं कमेंट्स करते रहें, तो उन सभी कमेंट्सों को लेकर के हम वीडियो बनाएंगे और इस आदेश को क्लियर करेंगे कि किसको कितना लाभ हो रहा है, क्या नुकसान किसको हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। तो चलिए अभी देख लेते हैं लेटर। तो दोस्तों, आप देखें, ये उच्च जो उच्च माध्यमिक शिक्षक उनके लिए है, उसमें प्रथम जो है दस वर्ष और द्वितीय जो है बीस वर्ष के लिए वेतनमान उन्होंने लेवल नौ, दस और बारह दिया हुआ है। और सबसे ज़्यादा जो हड़कंप शिक्षक अध्यापकों में हो रहा वो इस आदेश को लेकर हो रहा जो स्कूल शिक्षा ने जारी किया। इसमें आप देख सकते हैं, इसमें ये आदेश तो आपने देख लिया वेतनमान को है, लेकिन जो उसके ऊपर और नीचे जो कंडिकाएँ दी गई हैं, जो जैसे कि ये कंडिका दो दे रखी है सामान प्रशासन विभाग वाली, और नीचे दे रखी है तीन नंबर, और इसके नीचे की ये कंडिका चार दे रखी है और पाँच दे रखी है। तो इनको पढ़ने के बाद शिक्षक अध्यापकों में हड़कंप मच रहा है। कोई कह रहा है अंठानवे वालों को नुकसान है, कोई कह रहा है दो हज़ार एक वालों को नुकसान है। यानी कि ये वही लोग हैं जो पहले कह रहे थे कि कोई आदेश आने वाला नहीं है, उल्लू बना रहे हैं। अब वही इसी आदेश में फिर कमियां निकाल रहे हैं और कुछ ना कुछ कर रहे हैं। हाँ, ये बात तो है कि आदेश में थोड़ी सी जटिलता है, सरल भाषा नहीं है, उसको हम क्लियर करेंगे, समझेंगे, लेकिन इस प्रकार से आरोप ही लगा देना कि गलत है कि ये इनको नुकसान है, उनको नुकसान है। तो दोस्तों, आप इस पर अपने विचार लिखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।